सूपडा साप होगा मैं एक दम कहना चाहता हूँ नमस्कार अभू सब्सक्राद मेडिया वइज में आप सभी का सॉऑगत है मैं हूँ आपके सार्थ अल्फराश चेक इस वक्त हम मौझूद हैं उत्तर पिर्देश की राजधानी लखनौ में लखनौ के अलग-अलग इरियों में जाकर हम जान रहे हैं कि आगामी 2022 विदान सबाचुनाव में लोगों की क्या राय बन रही है 2022 में लखनौ की जन्ता उत्तर पिर्देश के मुख्यमंत्री किसे देखना चाहती है इन 4-4,5 साल के कारेकाल में किस तरीके का काम हुआ है इस वक्त हम लखनौ के खद्रा इलाके में मौजूद हैं यहां से हम होते हुए घुजर रहे थे तो हमने देखा एक बैनर के तले कुछ लोग यहां पर बैठे हुए है और इनकी मांग है कि यह जो पूरा 70 मीटर का शायद यहां पर नाला है हमें आफ कैमरा यह बता रहे थ है इन्से जांएंगे कि खद्रा की जंता क repl क्या चाहती से अपना मुख्हा मंत्री देखनाशाथी और चिस अपना विधायाक चुन ना चालती है तो हम चलते हैं इनहीं लोगों से जानेंगे कि आगामी 2022 में यहां कि समस्या कब जाकर दूर होंगी ते दिनों से यहां पर बैठे हुए हैं और हमारी में मुख्य समस्चा जो है वो यह नाला है यह नाला ही है मुख्य रास्ता है हमारा यह जो आप देख रहे हूंगे एक से डेगर पिटका जो यह है इसी से हमारी मिट्या निकलती है इसी से दुलहन आती है इसी से बराद निक एक हजरत जो थे जमात कमीर उनका इंतिकाल हो गया इसके अंदर गिरने से गाये गिर गई थी यहां के लोग भैबीत थे कहीं है इसा ना हो गवहत्या का मामला हमारे उपर चलाया जाए तो आप यह समझ सकने कि कितना गंबीर मामला है विधायक से लेकर महापाउर तक और नक हम ग्यापान प्रातना पत्र दे चुके हैं टीवट कर चुके फेस्बुक पर डाल चुके हमको ब्लॉक कर दिया गया है कोई सुनने वाला नहीं है एक दम ताना साही रवय्या अपना हुए यहां गंदी की देखकर आपके जो विधायक है आपके जो मंत्री है वो सुध नह प्रातना पत्रों से और तमाम चीजों से आप यह देखके हैं लगातार है उत्तरी विधान सबा विधायक के घर पे यह आप देख सकते हैं यह जो है ट्यूट करा हुआ है उनके घर पे जाकरके हम लोग ने प्रातना पत्र दिये कोई बस चाय पीओ कोई आपका परसनल काम हो बताइए अरे हमारे परसनल काम क्या घर में हमारे पलस्तर करवाएंगे मेरा काम यही है यह नाला बनवाई यह लेकिन वह बस टाल मटोल करके हमको भेज देते हैं तो उन्हों लोग मिलना ही बंद कर दिये पहले अस्वासन दे आपके दो चाय पिलाते यह लोग मत बंदरा था ही तो उन्हों परसनल काम म्यों ने खाव पहर बहुरह फोल्पीं में की दो लेकिन लिए गया कोई कारवाई नहीं की गई तक आप हमें ऑफ केमरा भी बता रहे थे कि हम यहां पर बैठे हुए हैं तो आपको पर दवाब किन लोगों का बनाया जा रहा है कि आप यहां से अनौन नंबर से कई फोन आए हमाई पास उनकी नंबर्स भी है हमाई पर फोन आये हम से आप यहां से हट जाए तो ज्यादा बेतर होगा यहां पर बैठना आपके लिए उचित नहीं रात में कुछ भी हो सकता है इस तरीके की धंकियां भी रह्मान के पास आई हैं तो मतलब यह रह्मान है जो रह्मान जी से जानना चाहूंगा रह्मान जी हमें यह बताई कि इस जगह बेठी है यहां की बात सुनी जानि जानि जी जगह जैसे मैधन वग्राम जैसे दिल्ली वग्रा में हैं उनका करना मतलब है यहां से हट जाओ और चौक्यों पर से फोन है तो बार मेरे पास तो कुछ कहां नहीं बस मिलने के लिए बुलाया है और लोकर नेताओं क नर्ट कि एक लंग से चाहिए जात आएं यहां चयाते चाहरां को तो नहीं लिए यह सबते पहले इन चीजितों वाज़ें और चाहीं सो दावे करती है वो चाहे 15 लाग का हो, बुलेट रेन का हो, सोय स्मार्ट शिटी का हो, 2 करोण नोकरियों का हो, चाहे 20 लाग करोण उपिया विदेशों चो लाने का हो, ये सिर्फ हवे हवाई दावे ही कर सकते हैं, हकिकत में इनके पास हिंदू मुसल्मान, दलिद ब्राममर और अगला पिछ पले घिज गई, इसके ओपर सुनवाई ना हो, इन मुद्दों से भटकाने के लिए, नोजवान रोजगार की बात न करे, छात अपनी फीस की बात न करे, होस्टल की बात न करे, मेस की बात न करे, इससे भटकाने के लिए सारे काम ये लोग करते हैं, क्या लगता है, मचाई है एकदम ऐसा लगा कि उत्तर परदेश में कोई सरकारी नहीं है कोई सरकार ने एकदम यतीम आपने उत्तर परदेश को कर दिया बच्चे जो है कि अनम बिलबिला रहे थे हॉस्पिटल के बाहर माई अपने बच्चों को गोद में लेकर के मरा हुआ लास लेकर के रो रही है ऑक्सीजन की कमी थी नर्स डॉक्टर की कमी थी अगर आप समसान घाट चलिया यह लकडी नहीं मिल लही थी लाइने लग रही थी गंगक किनारे ला से कुट्टे नोच रहे यह हालत आपने कर दिया है पच्चिम से लेकर पुर्वांचल तक कोई आपको बचाने वा पर चुना होते हैं लेकिन इसे बाद यह यह से उपर तना बाहुत फ्रसत बहुत परहसान है और उसको भाने को रोजी रोटी तलास करने के लिए बाहुत करें । अब वो अपने जो मूल उनके मुद्वे हैं वो उसके ओपर ध्यान देंगे उसके ओपर वोट करेंगे करके 100 रुपे के चीज में हर चीज का टैक्स इसलिए देते हैं कि आगे जाके वह मेरे ही काम आ सके तो आप इस साथ देखते हुए हमें मुझे लगता है कि इस बाद बीज़ेपी सरकार बना पाए गई पना पाएगी तो कि उनके पास सी मुद्दे ही हैं पनकाने के लिए मैं तो चाहता हूं कि सेवी भाई की बास सुनी जाए जल से जल क्योंकि यह जो असी दूरी का लंसम नाला है यह बहुत दिनों से साथ से साथ दिनों से बैठे हुए हैं बीच में भी बिमार हो गए थे बरसो रातरी में कोई भी इन से हाल तक नहीं पूछा कि आप बिमार ह कैसे हैं ठीक हुए या नहीं हुए बस इनके पास आए दिन धंकियां आती जा रही है ठीक है और ये इस सरकार के जित्ते भी मंतरी हैं नेता हैं विधायक हैं सब पूरी तरा से कहना नहीं चाहिए चोरी कर रहे हैं चोरी जितना भी धनाया था विधायक निधी का हो कोई भ प्रिवाद को बिलेट ट्रेन चलानी है कौन सा गरीब आदमी है जो बिलेट ट्रेन में घूम पाएगा कोई नहीं बता पाएगा बस यह जातिवात धर्मबात की राजनीती करने वाली भाजपा सरकार है इसका पूरी तरह के सूपड़ा साफ होने वाला है समाजवादी सरकार फुल्स बहुमस्स से आने वाली है और अखिलेज भाई आप फिर से एक बार यूपी को मुखपंत्री बनने जा रहे हैं तो इस वक्त हम खद्रा के एरिये में मौजूद थे खद्रा की लोकल जंता हमारे साथ मौजूद थी इनका जो समस्या थी वह आपने जाना है कि यहा अबरी रिपोर्ट पर आपकी क्या कुछ राय बन रही है तो हमें कमेंट करके जरूर बताइए देखते रहें मीडिया वोइस शुक्रिया